वार्फरंट से एक और बड़ी अपडेट ये है कि इसराइल ने अब इस बात को मान लिया है कि उसे युद में दूसरा मोचा खोलना पड़ सकता है लेबनान की तरफ से अचानक खमले इतने ज्यादा तेज हो गए है कि अब हिजबुला को रोकना उसके लिए बहुत जरूरी हो गया है गाजा में हमास इसराइल के 94 सानकों को खक्म कर चुका है वहीं अब हिजबुला भी चुन चुन कर इसराइल के सानकों को टागेट कर रहा है ये घाजा नहीं है ये हमास भी नहीं है ये है उत्तरी इस्रेल लेबनन से लगे हुए इस इलाके में जैसे जहनुम की आग जल रही है इस्रेल अब लेबनन को घाजा बनाने की तैयारी में जुट गया है क्योंकि हिस बुल्ला ने इस हमले को अन्जाम दिया है इस्राइल और लेबनन बॉर्डर पर हुआ ये हमला एंटी टैंक मिसाइल से किया गया है तावा किया जा रहा है कि इस हमले में इस्राइल के कई सैनिक बुरी तरह भायल हुए अगर ये हमला बड़ा लगा तो इस अटैक को देखिए हिजबुल्ला के लड़ा के रमीम बैरक के पास एंटी टैंक मिसाइल पायर करते हैं और फिर होता है ये धमा का इस स्वक्त लेबनन और इस्राइल के बॉर्डर पर ऐसा युद्ध चल रहा है कि घासा में हो रहे हमले छोटे लगिंगे हिजबुल्ला ने अपनी सबसे खतरनाक स्नाइबर पोर्स उतार दी है हिजबुल्ला ने अपने एंटी टैंक दस्तों को इस्राइल की पूस्ट पर लगातार हमलों का ओडर जारी किया है इन धमाकों ने एक बड़ी गारंटी देती है इन हमलों ने साफ कर दिया है कि अब इस्राइल लेंडन को माफ नहीं करेगा इस्राइल की रक्षा मंत्री की बड़ी धमकी देखिए इस्राइल की वॉनिंग बहुत साफ है उसने जो हाल फिलिस्तीन के घाजा का किया है यही हाल वो लेंडन की राजधानी बेरूद का कर सकता है यानि इस्राइल ने अब जो पहले घाजा का हाल किया है वही वो बेरूद को दूसरा घाजा बना कर करेगा सवाल है कि इस युद में कितने घाजा बनेंगे हिस्बुल्ला का एक और हमला देखिए हिजबुल्ला ने इस वक्त इसरेल की नाक में दम कर दिया है इसरेल को दूसरा मूर्चा खोलने के लिए मजबूर कर दिया है हिजबुल्ला इस वक्त इसरेल के लिए सबसे बड़ी टेंशन बन चुका है क्योंकि हिजबुल्ला ने साफ कर दिया है कि वो हमास के लिए अब कुछ भी करेगा और वो इस्राइल पर हमले जारी रखेगा हिदना फिल आयाम इल्कलीला अलमादिया मौज जदीदा मिन तहदीदात ने तिनियाहू, मिन गलेंट, मिन गनेट्स, मिन आखरीन बातिजाह लगनान वसबब हुआ इर्टिवा इर्टिवा इस्राइल के बॉर्डर पर यारून इलाका है यहां उठता धुआ, इस्राइल की बंबारी का नतीजा है हिद्बॉल्ला के अटैक के बाद इस्राइल लगातार दक्षुनी लबनन पर बंबारी कर रहा है इसलिए डर है कि अब इस्राइल बेरूत को दूसरा घाजा बना सकता है हिद्बॉल्ला के महासाचीव हसन नसरला ने अपने भाशण में ऐसी बाते कहीं है कि इससे साफ है कि इसराइल और फलिस्तीन के बीच चल रही जंग लंबी चलेगी खत्रा है कि इसमें दस गुना ज्यादा मौते होंगी टारगेट पर अब ऐसे ऐसे ठिकाने होंगे जिसके बारे में सुनकर कोई भी चौक जाएगा ये बात पहले से साफ है कि हिद्बॉल्ला के पीछे इरान है एरान से जैसे औरडर मिलता है हिद्बॉला एसरेल को टार्گिट करता है ये एरान का एसा पलैन है जिसम हिद्बॉला के हमलों के बाद इसरेल बुरी तर उलच कर रहे गया है एरान ने अब ये साफ कर दिया है कि जो भी इसलामिक देश अब इसराइल के खिलाफ नहीं वो घाजा की तबाही में बराबर का साज़तार है मिलत हाई मुसल्मान इन दामाई ये नंगी खुद मीदानन कि दर जमानी के खुद बरादरान शन दर गज़ बर जमीन मीरीज़त दोलत हा बराए मनाफ़ इक्तिसादी सुख्ट माशीन जंगी इसराइल रा तामीन कुनन लेपनन बॉर्डर पर चल रही लड़ाई से अलत अगर घाजा पटी को देखा जाए तो इस वक्त वो इसराइल की बंबारी में खंडर बनता जा रहा है 11,000 से स्यादा लोग मारे जा चुके हैं इनमें 5,000 तो सिर्फ बच्चे हैं ऐसे में इसराइल की धंकी क्या हेजबॉल्ला को डरा पाएगी क्योंकि नेतनियाहू ने साफ कर दिया है कि युद्द करना हेजबॉल्ला की जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती साबित होगी देखा जाए तो हेजबॉल्ला वो संगठन है जैसे एरान से पूरी मदद मिलती है और एरान हेजबॉल्ला को इस्रेल के खिलाफ एक बड़े हथियार के तोर पर इस्तेमाल भी करता आया है लेकिन इस्रेल ने अगर हेजबॉल्ला का हाल हमास जैसा करने का फैसला किया तो लेबनन में वर्ष 2006 वाले युद्ध की तबाही दोराई जा सकती है 2006 में हिजबॉल्ला और एरान के बीच 34 दिन तक युद्ध चला था तब इस्रेल के 121 सैनिकों को मिलाकर 160 लोग मारे गए थे जबकि हिजबॉल्ला के 200 लड़ाकों समेट लेबनन के 1200 लोगों की मौत होई थी हम अपनी वीडियो लाइबरी से 17 वर्ष पहले लड़े गए इस युद्ध की तज़्वीरे निकाल कर लाएं ताकि इस बात का अंदाजा लगाया जा सके कि इस्रेल भेर से लेबनन का वही हाल कर सकता है जो इस बार वो घाजा का कर रहा है इसलिए हेजबुल्ला को नेतनियाहू की धमकी को बहुत गंभीरता से लेना होगा क्योंकि इस्रेल अब बेरूत को दूसरा घासा बना देगा ये वो साफ साफ कह रहा है 2006 का इस्रेल लेबनन युद संयुक्त राश्र के दखल के बाद सीज फायर के साथ खत्म हुआ इस्रेल के टैंक लेबनन के अंदर खुस गये थे तब भी इस्रेल का मरकावा टैंक सबसे खदरनाकी युद मशीन बनकर लेबनन पर तूट पड़ा था हानकी सीज फायर के बाद इस्रेल को बड़ा घाटा हुआ उसकी फाज को लेबनन से पीछे हटना पड़ा यही वज़े है कि हिजबुला 2006 में हुए युद को अपनी जीत बताता रहा है क्योंकि इस्रेल एक सीना नहीं बलकि मिलीशिया को भी हराने में नाकाम रहा था हाना कि हिजबुला को भी बड़ा नुकसान उठाना पड़ा था ऐसे में अगर ये जंग बढ़ी और लेबनन और इस्राइल के बीच युद आरपार का हुआ तो इस बार हिजबुला को बड़ा जटका लग सकता है ऐसे में समझ लीजे कि अगर हिजबुला को जटका लगा तो इसका असार तहरान तक पहुँचेगा वैसे नितन्याहू भी यही चाते हैं लेकिन उनकी ये ख्वाहिश अब पश्चिम एश्या को बारूद के धेर पर बैठा चुकी है और इसमें सबसे ख़तरनाथ बंबारी हिजबुला के दरफ से की जा रही है घाजा से अलग इसरेयल लेपनन बॉड़क पर जो युद्ध अब तक धीमा चल रहा था उसमें अचानक बारूद की मात्रा बढ़ने से दुनिया में घबराहट फैलती जा रही है उसमें हिजबुला के 73 से जादा लड़ा के इसरेयल के अटैक में मारे जा चुके है जबकि इसरेयल के 9 सैनिक हिजबुला के हमले में जान गमा चुके है हिजबुला ने इसरेयल के छेकानों पर अपनी जुआला मुखी वाली मिसाइल फायर करनी शुरू कर दी है इस मिसाइल के बारे में नसर अल्ला ने बहुत डीटेल में बताया है ताकि इसरेयल को पता चल जाए कि उसके उत्तरी बॉर्डर पर हिजबुल्ला इस बार किस तरह के हत्यार लेकर तैयार बैठा हुआ है अप बॉर्क इस्तरी बॉर्कान ना ने पृप्ध with वराओ這邊's नुरूर्द रुर्कान सारोच जनłe प्थेत में फ्रो-्धा-परेकर लेकरे माझन तरह को नासREE ए्ना तरह मैं नुरूर्द में इसम्यत के प्रीं केमुल्ल् कियो में नुरूँ ओ प्र्ज हूनाद कि हसन नस्राला की तरफ से जो धमकी आई है वो इस युद को किस लेवल पर ले जाएगी इसे लेकर इज्राइल की प्रधान मंत्री बेनमीन नेतनियाहु ने भी तेवर कड़े कर लिए अनक्नु ने नचेख अनक्नु लो नाचोर अद लनिचखोन अनक्नु अधमकी तरफ से जो बाइडन अनक्नु अधमकी तरफ से लेकर इस्राइल की मदद करने पहुचे अमेरिका को बिना लड़े एक बड़ा जटका लगा है भूमध्दिस अगर भी अमेरिका की समुत्परी बीडे का हिस्सा रहे पाँच कमांडो एक क्रेनिंग मिशन के दोरान मारे गए हैं अमेरिका की केरियर युएसस फोर्ट से ओपरीट करने के दोरान उसकी स्पेशल ओपरीशन थीम यानि सील कमांडो दस्ते के पाँच सैने के खेलिकॉप्टर हदसे में मारे गए इस वक्त एज्रैल और अमेरिका के लिए चार एच बहुत बड़ा खत्रा बने हुए है इन चारों एच के बारे में बहुत गोर से समझेगा क्योंकि इन चारों एच को इरान का पूरा समर्थक है एच से हमास एच से हेजबुला यानि लबनन का मिलीशिया एच से हूथी यानि यमन का विद्रोही को इसरैल के शहर टार्गेट पर है और घाजा में बंबारी के खिलाब फेजबुला और हूथी दोनों ने अपना हत्यार गोदाम खोल दिया है लेकिन ऐसे हमलों और घाजा पर बंबारी जारी रखने के बीच नेतन्याहू ने अपना वार ट्रेंगल तैयार कर लिया है नेतन्याहू के वार ट्रेंगल में सबसे बड़ा कोना गाजा में हमास का पूरी तरह खात्मा है नेतन्याहू के वार ट्रेंगल में दूसरा बड़ा कोना लेबनन में हेजबुला का अंत है जबकि नेतन्याहू के वार्ट रेंगल में तीसरा सबसे खतरनाक होना है सीरिया, जहां से एराक का मिलीशिया, हज्द, अल, शाबी इस्रैल के बॉर्डर तक पहुंच सकता है। यही वज़ह है कि सीरिया पर इस्रैल के एरफोर्स ने हमले तेज कर दिया है। यह तीनों जगर इस्रैल के बॉर्डर से लगी हुई है और इस्रैल इन्हें अपने खिलाफ सबसे बड़ा खत्रा मानता है। इस्रैल के जवावी हमलों को देखकर कोई भी नहीं कहेगा कि इस्रैल अब पीछे हटेगा, उसके रास्ते में जो आएगा, इस्रैल अब उसे मिटाना चाहता है। फिर चाहे वो हमास हो, हेजबुल्ला हो, यमन हो या फिर इरान, इस्रैल का इरादा पक्का है, जो उससे टकराएगा, चूर चूर हो जाएगा।